अभी का जो ये सब्जेक्ट है जिसको लेके मैं बात करने आया हूँ, ये मेरे लिए काफ़ी हद तक एक दो धारी तलवार है। एक तरफ स्टूडेंट का पक्ष है, जो स्टूडेंट लोगों ने मुझे भेजा है, किस तरह का प्रॉब्लम उन लोगों ने फेस किया अबाउट NIFT एंड ऑल, और दूसरी तरफ NIFT के अपनी जो भी एक मजबूरी थी, अपना जो भी हिसाब किताब था। बट ये बात सिर्फ स्टूडेंट एंड NIFT के नहीं है, इसके बीच पे मुझे भी कुछ बोलना है। So I will start this video with my statement first, then I will share one message, a detailed message written by one of my YouTube member, and then आगे की बात। सी देखो, बात यह है कि NIFT और design college, फैशन डिज़ाइन, इन सबको लेके अभी भी बहुत सारे गलतफहमियां है, बहुत सारे गलतफहमियां हैं। एंड वो गलतफहमियां के शिकार तुम लोग हो रहे हो, और होके हो क्या रहा है रिजल्ट पे, at the end year loss करते हो, पैसे बर्बाद होते हैं, अपना दिल टूटते हैं, बहुत कुछ होती है। ये जो कन्फ्यूशंस है यहाँ पे, उसके लिए पहली बात तो मैं ये बोलूँगा, please try to understand what is design and what is exactly a proper design education. ये प्रॉब्लम और ये क्राइसिस क्यों है, मैं यहाँ से हर पेरेंट्स को ये बोल रहा हूँ, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट जो आज डिज़ाइन एजुकेशन पे जा रहे हैं, उनके पेरेंट्स जब पढ़ते थे, पढ़ाई कर रहे थे, तब ये डिज़ाइन एजुकेशन था नहीं इंडिया में। सो, बहुत तरह से लोग इनको ना डॉक्टर इंजीनियरिंग के तरह, नॉर्मल अदर्स जो प्रोफेशन है उसके तरह समझ लेते हैं, हाँ चलो पास कर लो, फिर कोई इस तरह का जॉब मिलेगा, वो मिलेगा। But design education is completely different, and उसके ऊपर फैशन एंड NIFT ये और भी ज़्यादा डिफरेंट है, एक्चुअली डिफरेंट है जो जनरल ऑब्सेशन है इन सब फील्ड को लेके। So I will suggest all of you, please be educated about design education. आप लोगों को लग सकता है कि you know everything and मैं फालतू में ये बातें कर रहा हूँ, बट uh, मुझे लगता है कि बहुत गैप uh, है, क्योंकि जिस तरह के क्वेरीज मैं डेली बेसिस पे फेस करता हूँ और जैसे मैं एक क्रेज़ देखता हूँ उसके लिए। कि मेरे इस चैनल पे एक वीडियो है कि 10 Misconceptions about NIFT, वो वीडियो बाद में देख लेना, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब दूसरी जो इसमें बात होता है वो ये है कि why I have said that awareness build करो डिज़ाइन एजुकेशन के बारे में, because design में तुमको जॉब अपने स्किल के बेसिस पे मिलते हैं। अभी भी मैं देखता हूँ कि लोग 7 दिन के क्रैश कोर्स, 2 दिन के क्रैश कोर्स के लिए भी आते हैं। मेरे पास ऐसे भी कॉल आता है एक दिन पहले कि NIFT देना है कल, मुझे कुछ नहीं पता है सिखा दो। ऐसे नहीं होता है। This is nothing like तुम कुछ एक तुमको मिल जाएगा, एक पर्ची मिल जाएगा, तुम वो पढ़ोगे या तुम्हारा पास हो जाएगा, ऐसे नहीं है। इस बहुत डिफरेंट है, बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। एंड समहाउ इसलिए जो इंडियन डिज़ाइन सोसाइटी है वो अभी भी अब्रॉड के ऊपर डिपेंड करते हैं। बहुत इंडियन डिज़ाइनर जो काम कर रहे हैं, अगर देखोगे डीप डाउन जाकर बाहर से पढ़ के आए हैं, बिकॉज यहाँ पे इसको लगता है कि चलो एक टेन प्लस टू कर ली, अब एक कोर्स कर ली डिज़ाइन का। नहीं तो जो लोग बहुत डेडिकेटेड होते हैं उनको मिसगाइड करने के लिए भी बहुत सारे लोग बैठे हैं कि अरे ये चाहिए वो चाहिए। तो इन सबको लेके एक गवर्नमेंट जॉब का डिज़ाइन में आके इतना गवर्नमेंट जॉब को लेकर दिमाग लगाना सही नहीं है। ये सबको लेके एंड कॉलेज का बहुत फॉल्स प्रोजेक्शन भी है जो मैं बार बार बता रहा हूँ, जिसके लिए मैं अपना एक दूसरा यहाँ पे सीरीज रन करता हूँ जो है डिज़ाइन कॉलेज रिव्यूज़। तो try to watch everything whatever in this channel. वो मैं चैनल प्रमोशन के लिए नहीं बोल रहा हूँ, तुम लोगों के अच्छे के लिए बोल रहा हूँ। एंड uh, दूसरी बात यह है कि तुम लोग ट्रैप में पड़ रहे हो क्योंकि तुम लोग अवेयर नहीं हो रहे हो। मैं आगे के लिए जो भी ये वीडियो देखेगा बार बार बताऊंगा, if you are not understanding what you should do and not, कौन से फील्ड चूज करना है, कैसे करना है, please you can contact ma'am in this number. Please WhatsApp ma'am to understand all of this, क्योंकि ना NIFT one and only college है जिसके लिए पूरा दो साल तीन साल चार साल प्रिपेयर करना चाहिए, ना कि जो भी कॉलेज जो भी ऑफर दे रहा है वो भी अच्छे हैं। You need to do a very wise decision for a better career. जिनको मेरी बात सही लगता है दे कैन कॉन्टैक्ट, जिनको लगता है कि मैं अपने कोचिंग सेंटर को प्रमोट करने के लिए बोल रहा हूँ या किसी कॉलेज को प्रमोट करने के लिए बोल रहा हूँ, I will say best of luck to them. Future में आप खुद ही समझ जाओगे कि मैं आज ये क्यों बोल रहा हूँ। अब मैं आता हूँ सीधा दूसरी जो बात है जो स्टूडेंट ने मेरे को भेजा है। यहाँ पे मुझे अपना एक यूट्यूब मेंबर ऐश्वर्या नाम के एक डिटेल मैसेज भेजे है कि उनको किस तरह का प्रॉब्लम हुआ है। सो, ये जो प्रॉब्लम उनको हुआ है, उन्होंने मेरे को जो भेजा है वो मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ बिकॉज हो सकता है कि और भी लोगों को इस तरह की प्रॉब्लम हुई होगी। तो मुझे लगा कि एज ए न्यूट्रल पर्सन ये चीज़ शेयर करना चाहिए, और ये शेयर करने के पहले इसलिए ही मैंने अपना स्टैंड समझाया था कि you need to be aware, you need to be educated about this field जहाँ पे अपना फ्यूचर बनाना चाह रहे हो। तो ऐश्वर्या के साथ भी सेम प्रॉब्लम है जो शुरू में उसने बोला है कि उसने पहले भी ट्राई किया था, रैंक अच्छे नहीं आए, फिर उसने एक साल ट्राई किया गैप ईयर लेके। अब गैप ईयर के बाद जब सडनली ऑनलाइन हो गया, so she faced a lot of issues. उनके पास एक्चुअली ऑफलाइन का भी एक्सपीरियंस था जो लास्ट ईयर एग्जाम दिया था, अभी इस साल ऑनलाइन का भी एक्सपीरियंस हुआ, and she was not happy and उन्होंने काफ़ी सारे पॉइंट्स लिखे हैं, uh, जैसे कि उनको एग्ज़ाम के बीच में कोई इन्विजिलेटर नहीं मिला था, कोई रिस्पॉन्स नहीं हो रहा था। आई डोंट नो सबके साथ सेम हुआ है कि नहीं। In uh, this case, uh, offline examination, the invigilator clearly gives us instruction, check ID and, uh, and the rest of the process. This time no instruction were not clear at all. तो उनके पास प्रॉपर इंस्ट्रक्शन नहीं आया था, जो क्लियर इंस्ट्रक्शन है वो उनको नहीं मिला है, तो ये पॉइंट उन्होंने बोला है।
तीसरा पॉइंट उन्होंने ये बोला है कि the total number of questions and number of sections, section 1 and 2 was not mention at the start of the exam. The save and submit button was the most misleading, making it, uh, look like it, uh, was the end of the paper. मतलब उनको ये लगा है कि जो सेव एंड सबमिट बटन वो इतना एक तरह का देखने में था कि उन बहुत लोगों को, उनके दोस्तों को ऐसे हुआ है कि वो सेव करने गया, सबमिट कर दी एंड उसके चलते उसका जो भी है वो पेपर वहाँ पे छूट गया। तो इस तरह की प्रॉब्लम लोगों ने फेस किया है। और मैं ये बोल रहा हूँ कि ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, it is not what I am saying, ये मैसेज आया है, somebody put on so much effort to write this long message, so I am sharing in, in this platform के जो और भी लोग इस तरह से प्रॉब्लम फेस किया है तो ये आवाज़ कहीं ना कहीं पहुंचे। I am just trying to be, uh, voice of the student, but still मैंने अपना स्टैंड पॉइंट शुरू में क्लियर कर दिया है। Then several other students were not able to connect the NIFT helpline, and some students had, uh, exhausted their internet by the time they reached the other section and could not answer 30 to 40 questions or could not attempt to section 2. The thing is that के इंटरनेट और ये तो NIFT ने भी बार-बार बोला था एडिक्वेट, uh, अमाउंट पे रखने के लिए, एंड हम लोगों ने ही बोला था कि इंटरनेट का इशू तुम्हारा खुद की प्रॉब्लम है, तो ये बढ़ाना चाहिए था जब तुम NIFT में जा रहे हो। And, uh, the question is when visited turn green, uh, question, uh, the question when visited turn green whether or not selected or answer. This led to wastage of time and going through each questions multiple times. There was an option called mark for review, which would turn the questions red, but making and again, making and again unmaking to turn it back to green took a lot of our time. This repeated checking resulted in panic and wastage of time. Uh, तो बेसिकली ये जो ग्रीन एंड रेड का ये जो इशू था कि क्वेश्चन देखना नया देखना, ये जो पूरा प्रोसेस है वो प्रोसेस मेन एग्जाम से इतना ज़्यादा ध्यान दूसरे तरफ खींच रहा था जो लोगों के लिए प्रॉब्लम हो रहे थे, एटलीस्ट ऐश्वर्या को ये प्रॉब्लम हुआ है। The server being shut down multiple time during the exam was a major time killer to and led to a lot of stress. In my case the paper did not load on time, though I have high speed internet, which was working fine throughout the paper. Towards the end, I waited for the page to get loaded, To my shock, I found out that my paper got uploaded automatically after refreshing the page. To my terror, the site showed your paper was submitted successfully, section A and section 2, and that exam has ended. This made me lose 50 questions of section 2 and all my hard work of 2 years came crashing down. तो ये पेपर लोडिंग एंड अनलोडिंग के टाइम पे जो भी दिक्कत हुआ है ये मैंने यहाँ पे पढ़ा ही है, जो, अ, प्रॉब्लम ऐश्वर्या ने फेस किया है। I would like to bring this notice of teachers admission and the board on behalf of the students and parents who face these difficulties during NIFT examination 2022. Since many students face similar issues, it would be only fair if the NIFT reduced the weightage given to GAT paper for the selection process. My message is only an attempt to bring consolation and support to the student who have put their life and, uh, hopes to achieve their dream college NIFT. So ये मैसेज मैंने इसलिए ही पढ़ा है बिकॉज किसी ने इतने एफर्ट देके इतना बड़ा मैसेज लिखा था to bring it into notice के, अ, सबको समझ में आए। अब ये सुन के या, या वीडियो अगर nift के तक पहुंचे, ये देख के nift क्या करेगा, I don't know. I just can request that you can, uh, spread this video, but मैं स्टिल ये बताऊंगा, अभी भी मेरा स्टैंड पॉइंट ये है, NIFT is not everything. NIFT में जाने का मतलब ही फैशन डिजाइनर बनना नहीं है। You should choose NIFT very wisely. You should research and work for your design career very wisely. ये कोई ऐसा कोर्स नहीं है भाई कुछ नहीं हो रहा है डिजाइनर बन जाए। मुझे ऐसे लोग इतने मिलते हैं तभी मैं बोल रहा हूँ, शायद आप बहुत सिंसियर हो बट बहुत लोग ऐसे मज़े मज़े में आ जाता है, which is not a right approach. तो you can contact us for counselling. If you think you need lot of counsellings and all, then please message me in inbox. मैं एक अलग से फॉर्म बना के मैं आप लोगों के साथ टाइम लेके I will start that counselling session also, because it is very important now for student and for the parents to understand what is going on. मैं जस्ट आज इस प्लेटफॉर्म पे ये बोलना चाह रहा हूँ कि इंडिया के डिज़ाइन फ्यूचर बहुत ब्राइट है, बट दैट डजेंट मीन्स कि सारा काम इंडियन डिजाइनर ही करेंगे अगर वो अपने आप को उस लेवल पे लेके नहीं आ पाते हैं। तो it is your responsibility. See you in my next video. Let me know what you think about it.